1 August 2024 से महिलाओं को सौगात मिलने जा रही है। आपको बता दें कि सरकार की नई घोषणा के अनुसार महिलाओं के बैंक अकाउंट में सरकार पंद्रह पंद्रह सौ रुपये जारी करने जा रही है। अगर आप भी एक महिला हैं या फिर आपके परिवार में महिला हैं तो आप भी यह लाभ ले सकती हैं। आने वाली पहली तारीख को यानी कि 1 अगस्त को सरकार महिलाओं के बैंक खाते में पैसे जारी करने जा रही है। अगर आप भी यह लाभ लेना चाहते हैं तो आपको जल्द से जल्द दो बड़े कार्य कराने होंगे, तभी आपके अकाउंट में सरकार आने वाली राशि ट्रांसफर कर सकेगी। अब यह राशि किन महिलाओं को मिलेगी या फिर महिलाएँ कैसे अपने बैंक अकाउंट में यह पैसे प्राप्त कर सकती हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तमाम जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, 1 अगस्त 2024 से सरकार महिलाओं को ज़बरदस्त तोहफा देने जा रही है, यानी कि महिलाओं के बैंक अकाउंट में 1 अगस्त को सरकार पैसे ट्रांसफर करने वाली है। जो भी महिलाएँ 1 अगस्त को अपने बैंक खाते में सरकार की तरफ से दी जाने वाली राशि को प्राप्त करना चाहते हैं तो वह 1 अगस्त 2024 से पहले दो बड़े कार्य जरूर कर लें, तभी वह अपने बैंक अकाउंट में आने वाली राशि को या फिर आप कह सकते हैं पैसे को प्राप्त कर पाएंगे। अब यह पैसे कैसे महिलाओं को दिए जा रहे हैं और क्यों सरकार यह पैसे महिलाओं के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने जा रही है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। कि इन महिलाओं को यह लाभ मिलेगा वह भी जानकारी आपको दी जाएगी। देखिए, आने वाले पैसे महिलाओं के बैंक अकाउंट में आ सकेंगे अगर दो बड़े काम महिलाएं कर लेती हैं। आपको बता दें कि प्रदेश सरकार द्वारा इस बार महिलाओं को आने वाली किस्त बढ़ाकर ट्रांसफर कर सकती हैं। जी हां, यह सबसे बड़ी खुशखबरी है। और इससे भी बड़ी खुशखबरी यह है कि महिलाओं को तो लाभ मिलेगा ही, बल्कि जो कुंवारी लड़कियां हैं जिनकी उम्र 18 साल से अधिक या फिर 18 साल हो चुकी है, वह लड़कियां भी अपने बैंक अकाउंट में आने वाले पैसे प्राप्त कर सकती हैं।
अब यह पैसे किन्हें मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य सरकार इस बार महिलाओं को 15वीं किस्त जारी करने जा रही है, यानी कि मुख्यमंत्री ladli bahana yojana के अंतर्गत अब तक 14 किस्तें सरकार द्वारा ट्रांसफर की जा चुकी हैं और अब सभी महिलाओं को 15वीं किस्त का इंतजार है, जो सरकार 1 August 2024 को जारी करने जा रही है। हालांकि दोस्तों, आपको बता दें कि यह किस्त सरकार की तरफ से 1250 रुपये दी जाती है, लेकिन आपको यह भी ज्ञात होगा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा ladli bahana yojana के अंतर्गत यह भी ऐलान किया गया था कि आने वाले समय में इस योजना को बढ़ाकर 3000 रुपये प्रति माह किया जाएगा। हालांकि इससे पहले यह राशि 1000 रुपये दी जा रही थी, जिसमें 250 रुपये की बढ़ोतरी करने के बाद 1250 रुपये इसको कर दिया गया था, जो भी हाल ही में महिलाओं को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें, हाल ही में मिली जानकारी की जानकारी के अनुसार यह अब 250 रुपये की बढ़ोतरी सरकार कर सकती है। उम्मीद की जा रही है कि आने वाली किस्त 250 रुपये बढ़ोतरी होकर प्रदेश सरकार जारी कर सकती है। अगर आने वाले पैसे में 250 रुपये की बढ़ोतरी होती है तो महिलाओं के बैंक अकाउंट में 1500 रुपये आ सकेंगे। ladli bahana yojana के अंतर्गत पहले यह किस्त 10 तारीख को जारी की जाती थी, लेकिन अब इसको महीने की पहली तारीख को जारी किया जा रहा है। आने वाली किस्त भी 1 तारीख को ही जारी होगी, यानी कि सरकार 1 अगस्त को ही यह किस्त जारी करने जा रही है। लेकिन जिन महिलाओं ने ladli bahana yojana में आवेदन नहीं किया है, वह किसी भी जनसेवा केंद्र पर जाकर आवेदन कर सकती है। जी हां, जिन महिलाओं ने ladli bahana, मुख्यमंत्री ladli bahana yojana में आवेदन नहीं किया है तो वह भी लाभ ले सकती हैं आवेदन करके। अब इसमें चाहे महिला शादीशुदा हो या फिर वह कुंवारी लड़कियां हों, ध्यान रहे कि उनकी उम्र 18 वर्ष या फिर 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, तभी वह ladli bahana yojana की पात्र मानी जाएगी। लेकिन ध्यान रहे कि ladli bahana yojana में वह ही महिलाएं आवेदन कर सकती हैं, फिर लड़कियां आवेदन कर सकती हैं जो मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जो मध्य प्रदेश में रहती हैं वही केवल इस योजना का लाभ ले सकती हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री ladli bahana yojana मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई है और ladli bahana yojana की आने वाली किस्त को वही प्राप्त कर सकती हैं। देखिए, इस बार मध्य प्रदेश सरकार ladli bahana yojana की पंद्रहवीं किस्त जारी करने जा रही है और इस बार उम्मीद की जा रही है कि महिलाओं के बैंक अकाउंट में दो सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी होकर ही आएंगी। यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये इस बार महिलाओं को मिल सकते हैं। तो यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।